पाट अठारा र रैफ तथा र पदेन का सैयोजन र रैफ की मात्रा न र स नर्स स र प सर्प परवत परवत पढ़ो और लिखो बोल बोल कर पढ़ो कर्म, नर्म, चर्म, फर्क, तर्क, वर्क, मर्म, गर्म, धर्म, पार्क, शार्क, मार्ग, आरे, कारे, शौरे अर्पन, दर्पन, गर्दन, दर्जन, ग्रिशन, तर्पन, रितकी, आकर्षक, समर्पन, धरम्शाला, करम्वीर पढ़ो, वर्षा कारेकर, गरम, चाए, पी, एक, दर्जन, के, ले, ला, शिक्षन, संकेत बच्चों को बताएं कि र, रेफ की मात्रा का प्रयोग आने वाले व्यंजन के उपर होता है र, पदेन की मात्रा, ग, र, ह, ग्रह, च, क, र, चक्र, ड, र, म, ड्रम पढ़ो और लिखो बोल बोल कर पढ़ो क्रम, भरम, अग्र, उग्र, वक्र, ट्रक, व्रत, प्रण, क्रय, फ्रेम, प्रेम, प्रेत, प्रकट, ब्रमन, प्रसाद, प्रकाश, सम्राट, मद्रास, प्रकृती, अंगरेज, क्रमांक, प्रशंसक, क्रिस्मिस, प्रानायाम, ग्रामवासी, क्रमागत, पढ़ो, प्रेमा पत्रलिक, प्रमिला प्रतीक्षाकर, क्रोध मतकर, शिक्षन संकेत, बच्चों को बताएं, कि रव पदेन की मात्रा का प्रयोग, पहले व्यंजन के नीचे किया जाता है, गुरू द्रोनचारे, बहुत प्राचीन समय की बात है, गुरू द्रोनचारे नाम के एक महान आचारे थे, पाचो पांडव वा सभी कौरव उनके विध्यार्थी थे, किन्तु अर्जुन द्रोनचारे को पहुत प्रिये थे, अर्जुन ने गुरू द्रोनचारे से बान चलाने की शिक्षा ग्रहन की और छोटी सी उम्र में ही व धनुर विध्या सीख कर एक महान धनुर्धर बन गए, वरनों और बोटेश अरौटी सीख में अर्जू अर्णारे से बास्टिता अर्णारे से घरिये विध्यार्थ वर्णी विध्यारे से और भास्टा ट्सारे से ख़ाए,